आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Describe briefly the following. तो जो नीचे दिया है उसको हमें ब्रीफली एक्सप्लेन करना है। नीचे दिया है origin of replication. Origin of replication को शॉर्ट फॉर्म में हम कहते हैं ओराई। अब ओराई क्या है? ओराई को कहा जाता है सीक्वेंस ऑफ डीएनए। तो ये डीएनए का एक सीक्वेंस है, ये वो सीक्वेंस है जो कि एक स्टार्ट पॉइंट प्रोवाइड करता है। स्टार्ट पॉइंट किस चीज़ का? Start point for DNA replication. तो इसके बारे में अभी हम डिटेल में बात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे एक सेल प्रेजेंट है, सेल के अंदर न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है जेनेटिक मटेरियल। इस जेनेटिक मटेरियल का बायोकेमिकल नेचर मोस्टली डीएनए होगा। इस डीएनए से डीएनए बनाने के प्रोसेस को कहते हैं डीएनए replication. तो एग्जैक्टली ये प्रोसेस कहाँ से स्टार्ट होता है? वो लोकेशन, वो स्टार्ट पॉइंट है ओराई। इसका एक और इम्पोर्टेंट फीचर है जो कि देखने को मिलता है प्लाज्मिड के अंदर। तो यहाँ पे हम प्लाज्मिड की बात करेंगे। प्लाज्मिड क्या है? प्लाज्मिड है क्लोनिंग वेक्टर। इसका मतलब इसके दो फंक्शन है। सबसे पहला ये क्लोनिंग करेगा और वेक्टर भी है। एग्जाम्पल के तौर पे एक बहुत पॉपुलर प्लाज्मिड जिसको हम कहते हैं P B R three twenty two. तो यहाँ पे जो प्लाज्मिड होते हैं वो मोस्टली सर्कुलर ही होते हैं, तो ये भी सर्कुलर है। यहाँ पे हम सिर्फ बात करेंगे ओराए के बारे में। तो यहाँ कहीं ओराए जो है वो प्रेजेंट होगा। इसके यहाँ पे दो फीचर हैं। पहला फीचर सेम रहेगा कि ये जो है एक स्टार्ट पॉइंट है डीएनए replication के लिए। दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर है कि ओराए जो है वो कॉपी नंबर को डिसाइड करता है। हमने ऊपर बात करी कि प्लाज्मिड में होती है क्लोनिंग। क्लोनिंग का मतलब है बहुत सारी कॉपीज बनाना। तो कितनी कॉपीज बनेंगी? यहाँ पे टू कॉपीज बनेंगी, फोर बनेंगी, एट बनेंगी या टेन बनेंगी, ये डिपेंड करेगा ओराए के ऊपर। तो ओराए के यहाँ पे हमने दो इंपॉर्टेंट फीचर्स देखे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।